बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to AMS High School. आज हम क्लास टू की उर्दू मीडियम की साइंस पढ़ेंगे। हमारा आज का लेक्चर नंबर सेवन है। हम साइंस का यूनिट नंबर टू पढ़ रहे हैं, जानवरों की इकसाम। कल हमने पढ़ा था कि जानवर कई किस्म के होते हैं। वो अपनी रंग, शक्ल और जसामत यानी कद के हिसाब से एक दूसरे से मुख्तलिफ़ होते हैं। और जानवरों की जिल्द किस तरह से उनकी हिफाजत करती है, जैसे तोता सब्ज़ रंग का होता है तो वो पत्तों में आसानी से छुप जाता है। ज़िब्रे की धारियाँ उसे झाड़ियों में छुपने में मदद देती हैं। इस तरह से जानवरों की बैरूनी जिल्द भी एक दूसरे से मुख्तलिफ़ होती है, जैसे ख़रगोश की फ़र होती है, मछली के चाने होते हैं, तोते के पर होते हैं। इस तरह से जानवर जिल्द के एतबार से भी एक दूसरे से मुख्तलिफ़ हैं। आज हम सवाल नंबर चार पढ़ेंगे। सवाल नंबर चार है, कौन से जानवर सर्द इलाकों में रहते हैं? इसका जवाब है बर्फ़ानी रीछ और पेंगुइन वगैरह सर्द इलाकों में रहते हैं। सर्द इलाके यानी ठंडे इलाके। इनके ऊपर मोटी फर और जिल्द के नीचे चर्बी की तहें होती हैं जो इनके जिस्म को गर्म रखती हैं। फिर से सवाल की रीडिंग करते हैं। कौन से जानवर सर्द इलाकों में रहते हैं? सर्द इलाके यानी ठंडे इलाकों में। इसका जवाब है बर्फ़ानी रीछ और पेंगुइन वगैरह सर्द इलाकों में रहते हैं। इनके ऊपर मोटी फर और जिल्द के नीचे चर्बी की तहें होती हैं जो इनके जिस्म को गर्म रखती हैं। यानी इस सवाल में हमसे पूछा गया है कि ठंडे इलाकों में रहने वाले यानी सर्द इलाकों में रहने वाले जानवर कौन से होते हैं। तो बर्फ़ानी रीछ और पेंगुइन वो जानवर हैं जो सर्द इलाकों में यानी ठंडे इलाकों में रहते हैं। ये किस लिए इतनी सर्दी वाले इलाकों में रह सकते हैं? क्योंकि इनके ऊपर जो जिल्द होती है वो मोटी होती है और इनकी जिल्द के नीचे चर्बी की तहें होती हैं और चर्बी इनके जिस्म को गर्म रखने में मदद देती है, जिसकी वजह से ये इंतहाई सर्दी में ठंडे इलाकों में रह सकते हैं। सवाल नंबर पाँच है, कौन से जानवर गर्म इलाकों में रहते हैं? इसका जवाब है, ऊँट और शुतुरमुर्ग सहरा जैसे, सहरा जो रेतले मैदान होते हैं जहाँ पर रेत होती है, सहरा जैसे गर्म इलाकों में रहते हैं। सवाल नंबर पाँच को फिर से पढ़ते हैं। कौन से जानवर गर्म इलाकों में रहते हैं? इसका जवाब है ऊँट और शुतुरमुर्ग सहरा जैसे गर्म इलाकों में रहते हैं। सहरा मैंने आपको बताया कि रेतला मैदान, यानी जहाँ पर रेत होती है, गर्म इलाका होता है वो। तो कौन से जानवर रहते हैं गर्म इलाकों में? ऊँट और शुतुरमुर्ग। डियर स्टूडेंट्स, आज हमने सवाल नंबर चार और पाँच पढ़ा है। आपने इन दोनों सवालों को अच्छी तरह से याद करना है, अपनी नोटबुक पर लिखकर ज़ुबानी चेक करना है। आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कल इंशाल्लाह अगले लेक्चर के साथ मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।